भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी इकोनॉमी, जो आज दुनिया के बेहतर भविष्य के लिए है आशा और विश्वास भरा ब्राइट स्पॉट। भारत जहां एक सौ चालीस करोड़ सपने हैं और एक सौ चालीस करोड़ धड़कनों का एकजुट सामूहिक सामर्थ्य, जहां आज सुशासन, सेवा और गरीब कल्याण के लिए समर्पित एक अभूतपूर्व और युगदृष्टा नेतृत्व है। आज का नया भारत माननीय प्रधानमंत्री श्री Narendra modi जी के नेतृत्व में इक्कीसवीं सदी की जरूरतों के अनुरूप लगातार एक के बाद एक वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रहा है। प्रधानमंत्री जी का विजन है कि भारत विश्व पटल पर भविष्य के अवसरों का अधिक से अधिक लाभ उठाए और दुनिया के बेहतर भविष्य के लिए विश्व मित्र के रूप में उभरे।
कि ये सिर्फ एक कन्वेंशन सेंटर, एक एक्सपो सेंटर ही नहीं है, बल्कि देश और दुनिया के व्यापार कारोबार का एक जीता जागता वाइब्रेंट केंद्र होगा।
इस व्यापक विजन को मजबूती देने के लिए प्रधानमंत्री जी ने वर्ष दो हज़ार अठारह में जिस परिकल्पना की आधारशिला रखी थी, आज yashobhoomi के रूप में साकार हो चुकी है। दो सौ इक्कीस एकड़ क्षेत्रफल में विकसित अत्याधुनिक सुविधाओं से सुसज्जित yashobhoomi दुनिया के सबसे बड़े मीटिंग्स, कन्वेंशंस और एग्जीबिशंस की सुविधा से युक्त केंद्र में से एक है। yashobhoomi इंटीग्रेटेड डिजाइन का मास्टरपीस है। इसके केंद्र में आइकॉनिक कन्वेंशन सेंटर है, जिसमें अलग अलग आकार के पंद्रह कन्वेंशन रूम कुल ग्यारह हजार प्रतिनिधियों की मेजबानी आसानी से कर सकते हैं। प्राइमरी ऑडिटोरियम में इनोवेटिव ऑटोमेटेड रिट्रैक्टेबल और रिकन्फिगरेबल सीटिंग सिस्टम लगा हुआ है, जिसकी मदद से दस अलग अलग तरीकों से बैठने की व्यवस्था की जा सकती है और एक बार में छह हज़ार गेस्ट बैठ सकते हैं। कन्वेंशन सेंटर में विभिन्न कार्यक्रमों के लिए अलग अलग कमरे हैं। ग्रैंड बॉलरूम में दो हज़ार पाँच सौ लोग बैठ सकते हैं। yashobhoomi में है विश्व के कुछ सबसे बड़े प्रदर्शनी हॉल। ये हॉल अट्ठाईस हज़ार वर्ग मीटर से बत्तीस हज़ार वर्ग मीटर आकार के हैं, यानी हर हॉल पांच फुटबॉल मैदानों के बराबर है। इस कन्वेंशन सेंटर में भारत का सबसे बड़ा एल ई डी मीडिया फसाड है।
यहाँ तीन हजार से अधिक कारों को अंडरग्राउंड पार्किंग की सुविधा है। yashobhoomi का पर्यावरण अनुकूल परिसर I G B C platinum rating वाला है। सौर panel, rain water harvesting system और सौ प्रतिशत अपशिष्ट जल के पुनः उपयोग की व्यवस्था से युक्त यह केंद्र सस्टेनेबिलिटी और इको फ्रेंडलीनेस के प्रति भारत की मजबूत प्रतिबद्धता की भी मिसाल है। आई जी आई एयरपोर्ट से दस मिनट की दूरी पर स्थित yashobhoomi तक urban extension road two, Dwarka expressway, Delhi metro और परिसर के भीतर स्थित मेट्रो स्टेशन में से किसी भी माध्यम से बहुत आसानी से पहुंचा जा सकता है। इस अंतर्राष्ट्रीय कन्वेंशन सेंटर से भारत में दुनिया के बड़े से बड़े एग्जीबिशन का आयोजन संभव होगा। इससे ट्रेड और कॉमर्स को बढ़ावा मिलेगा, रोजगार के नए अवसर बनेंगे और पर्यटन से लेकर हॉस्पिटैलिटी तक विविध सेक्टर्स में नए मौके बनेंगे। तेजी से विकसित होते भारत की इस गतिमान विकास यात्रा में yashobhoomi निश्चय ही एक निर्णायक भूमिका निभाएगी।